नमस्कार, मैं प्रखर गुप्ता आज विषय हम आज़ाद हैं पर अपने विचार आप सभी के सामने रखने जा रहा हूँ। किसी भी व्यक्ति की विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अतिरिक्त उसकी आज़ादी और जीवन व उसके वैयक्तिक अधिकारों से उसे वंचित नहीं किया जा सकता। ये बात कहता है हमारे भारतीय संविधान का अनुच्छेद 21। हमारा भारतीय संविधान सभी को समान दृष्टि से देखता है और सभी को बिना किसी भेदभाव के हर वो अधिकार देता है जिससे वो स्वतंत्र महसूस कर सके। हमारे महान संविधान निर्माताओं ने हमें कुछ मौलिक अधिकार दिए हैं जिससे हम अपनी स्वतंत्रता को सुनिश्चित करें और उन्हें बचाने को भी हम तत्पर रहें। हमें समानता का अधिकार दिया जाता है, हमें स्वतंत्रता का अधिकार दिया जाता है, धर्म को अनुसरण करने का हमें अधिकार दिया जाता है, शिक्षा और संस्कृति का अधिकार हमें दिया जाता है और साथ ही इन सभी मौलिक अधिकारों को बचाने के लिए हमें संवैधानिक हमें संवैधानिक उपचारों का अधिकार भी दिया जाता है, जिसे हम कहते हैं राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, जिसे बाबा साहब अंबेडकर पहले ही भारतीय संविधान की आत्मा घोषित कर चुके हैं। आज जब हम अपने देश की आज़ादी के पचहत्तरवें वर्ष में प्रवेश करने जा रहे हैं तो यह वाक्य हम आज़ाद हैं एक संतोषजनक उत्तर के साथ साथ एक जिज्ञासु प्रश्न भी लगता है। एक संतोषजनक उत्तर ऐसे कि हम एक स्वतंत्र देश में, आज़ाद देश में खुली हवा में सांस ले रहे हैं, जो सपना हमारे महान स्वतंत्रता सेनानियों ने हमारे लिए देखा था। हम अपनी सरकार चुनने के लिए स्वतंत्र हैं, अपने प्रतिनिधियों को दिल्ली भेजते हैं, अपने प्रतिनिधियों को अपने अपने राज्यों की राजधानियों में भेजते हैं ताकि वो हमारा प्रतिनिधित्व करें और पाँच साल के बाद फिर से वो हमारे प्रति जवाबदेह भी होते हैं। हमें इस बात की खुशी है, परंतु ये एक जिज्ञासु प्रश्न भी है, क्योंकि आज भी कुछ ऐसे लोग हैं जो हमारी बहन बेटियों को घर की चार दीवारी में बंद रख के बंद रखना चाहते हैं, जाति के आधार पर लोगों को पढ़ने नहीं देना चाहते हैं, कुछ न कुछ तरीकों से हमारे समाज में असमानताएं बनाए रखना चाहते हैं, राजनीतिक लाभ लेने के लिए बहुसंख्यक अल्पसंख्यक की राजनीति तक करने पर उतारू हो जाते हैं। यह बड़े दुख की बात मुझे लगती है। आज़ादी कई प्रकार की होती है, भिन्न भिन्न प्रकारों से हम इसे समझ भी सकते हैं, परंतु मैं इसको दो प्रकार में बांटने जा रहा हूँ, एक राष्ट्र की आज़ादी और एक व्यक्ति की आज़ादी। राष्ट्र की आज़ादी और व्यक्ति की आज़ादी में एक फ़र्क है सीमाओं का। एक राष्ट्र की आज़ादी असीमित हो सकती है, परंतु एक व्यक्ति की आज़ादी अगर असीम हो गई तो ये हमारे देश और समाज के लिए बहुत हानिकारक हो सकता है। इसलिए कुछ तार्किक सीमाओं के आधार पर हमें दिए जाने वाली छूट को हम आज़ादी कहते हैं। उदाहरण के तौर पर अगर अभिव्यक्ति की आज़ादी की आड़ में कोई व्यक्ति हमारे देश में, हमारे समाज में अराजकता, हिंसा फैलाने का प्रयास करे तो हमारा संविधान हमें यह अधिकार देता है कि वो कुछ गलत कर रहा है। वो क्योंकि अपने अधिकारों की पालन करते हुए दूसरे के अधिकारों का भी हनन कर रहा है, ये बिल्कुल गलत है। और इसलिए हमें उन सीमाओं में ला करके खड़ा कर देता है जहां हम अपने अधिकारों का अनुसरण कर सकते हैं, परंतु बिना किसी दूसरे को हानि पहुंचाए। कुछ ऐसी समस्याओं का हल हम शिक्षा का प्रचार प्रसार करके भी कर सकते हैं। उचित तरीके से ये काम करने से हमारे समाज में भ्रष्टाचार कम होगा, शिक्षा के प्रचार से भाईचारा बढ़ेगा, उन्नति की भावनाएं बढ़ेंगी, आपसी मेल जोल से हम रहना सीखेंगे और इसी के साथ हमारा देश उन्नति की राह पर आगे बढ़ेगा। विकसित देशों की सूची में हम जल्दी से जल्दी आ सकेंगे और हम शांत भाव से हमारे उस सपनों के भारत को बनाएंगे जो सपना हमारे महान स्वतंत्रता सेनानियों ने देखा था। हाँ, हम आज़ाद हैं, आज़ाद थे और आज़ाद रहेंगे। हमें कोई ऐसे गुलाम नहीं बना सकता।